दोस्तो आज हम लोग इस वीडियो में बनाएंगे होममेड सूपर हेल्थ ड्रिंग जो कि बच्चों के साथ सभी इस ड्रिंग को ले सकते हैं इसे बनाना बहुत ही असान है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे काजू लिया है तो यह 50 ग्राम के करीब काजू मैंने लिया है और सेम क्वांटिटी में पिस्ता लिया है और आमांड इन तीनु की क्वांटिटी सेम रखेंगे और इसका हाफ लेंगे मखाना तो मैंने 25 ग्राम के करीब मखाना लिया है अब इस इन सभी को medium to low flame पे roast करेंगे roast करने से क्या होंगे कि इसमें से कच्चापन निकल जाएगा और इसमें सौंधापन आ जाएगे तो चलिए इसे roast कर लेते हैं दोस्तो मार्केट में मिलने वाले health drink से या कई गुना अच्छा drink है क्योंकि मार्केट में मिलने वाले health drink में ज्यादा तरचीनी ही होते हैं तो फ्रेंड्स अपने बच्चे को diabetes से बचाना है तो खुद का अपना homemade drink बनाए अपने बच्चों के लिए यहां पर यह अच्छे से roast हो गया है आप देख सकते हैं तो अब इसे एक बरतन में निकाल लेंगे अब उसी पैन में यहां पर डालेंगे 50 ग्राम peanuts जिसे मुंगफली के दानने भी बोलते हैं अब इसे भी medium to low flame पे अच्छे से roast कर लेंगे मुंगफली को रोश्ट होने में थोड़ा टाइम लगते हैं इसलिए इसे अलग से roast करेंगे तो यहां पर देखे मुंगफली के दाने भी रोश्ट हो गया हैं तो अब इसे भी एक बरतन में निकाल लेंगे और इसे ठंडा करके इसका छिलका हटा लेंगे अब सभी nuts को ठंडा कर लेंगे उसके बाद एक greener जार लेंगे और उसमें थोड़े थोड़े करके nuts को डालेंगे और उसे fine पीस लेंगे यहां पर आप देख सकते हैं मैंने कितना अच्छा fine इसे पीसा है अगर यह आपको दरदरा लगेंगे तो इसे आप छान भी सकते हैं और इसे air cat container में भर के रखेंगे नहीं तो यह खराब हो जाएंगे तो अब इस powder को डालेंगे गरम दूध में तो यहां पर मैंने powder को add कर दिया है इसके साथ डालेंगे आधा चमच चीनी और इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे अब आपका home made health drink बनकर तयार है सर्फ करने के लिए तो friends आपको यह वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को like और share कीजे और please मेरे चैनल को subscribe करके वेल आइकन को भी प्रेस कर दिजे मिलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए good bye लिए भी आई